Hi everyone, this is Pawan Sharma. जब भी मैं वीडियो के नीचे कमेंट पढ़ता हूं, कुछ कमेंट में कुछ शिकायतें होती हैं, उनमें होता है कि मैं अपना आउटलुक डेली चेंज कर देता हूं। देखिए, यहां पर आपको तीन चीजों के बारे में समझना पड़ेगा। पहला आउटलुक होता है इंट्राडे का, मतलब अगर आप इंट्राडे की बात करते हैं तो आउटलुक कुछ नहीं होता, आपकी मार्केट अगले दिन क्या करने वाली है ये होता है। तो आज अगर मैं पॉजिटिव हूं, मार्केट कह रही है कल नेगेटिव, तो मैं नेगेटिव हो जाऊंगा। दूसरा आउटलुक होता है स्विंग। स्विंग में क्या होता है कि जैसे अभी पिछले वीक में हमने एक भी स्विंग नहीं दिया, मैंने आपको पोस्ट भी किया था टेलीग्राम पर कि आ, हमारे पास में अभी स्विंग है लेकिन मार्केट का मूड थोड़ा ठीक नहीं लग रहा। ये होता है हमारे पास में जहां पर आप फ्रीक्वेंटली चेंज कर लेते हैं, जैसे अभी मैंने आपको एसबीआई का पुट दिया हुआ है। और इसके बाद आता है लॉन्ग टर्म। तो अगर इन सबको देखेंगे तो लॉन्ग टर्म तो हमेशा बाय रहता है, वो जो है पार्ट आता है जहां पर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट बनती है। तो यहां पर कोई भी डायरेक्शन हमारी नहीं होती, सिर्फ इसी के अंदर हमारी थोड़ी बहुत डायरेक्शन होती है। ऑफ कोर्स हम यहाँ पे कॉल और पुट बाय कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पर तो सिर्फ और सिर्फ बाय होता है। तो आपको ये देखना है कि आपको किस सेगमेंट में ट्रेड करना है। अगर आप इंट्राडे ट्रेड करते हैं, जैसे ये वीडियो इंट्राडे के लिए होता है, तो यहां पर हम हर रोज अपनी स्टेटमेंट को चेंज कर सकते हैं, लेकिन जहां भी स्विंग की बात आती है वहां पर हमारा स्टेटमेंट सेम रहता है। हमने आपको पहले एसबीआई का पुट दिया हुआ था और हमने आपको लास्ट दस दिन से ये भी कहते आ रहे हैं कि जो पीएसयू बैंक्स हैं उनमें स्टीम थोड़ा सा खत्म हो गया है और जल्दी इसमें प्रॉफिट बुकिंग आएगी। पॉसिबिलिटी ये है कि थोड़ा सा और राइज कर जाए, लेकिन ये एविटेबल है कि उससे ज्यादा ब्रेकआउट करता भागता चला जाए। एक करेक्शन आनी जरूरी है, क्योंकि नहीं आएगी तो मार्केट अनस्टेबल हो जाएगी। तो एज अ ट्रेडर आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि आप जब ट्रेड करते हैं, किस सेगमेंट में ट्रेड करते हैं, तो आपका माइंड उसी के अकॉर्डिंगली चलना चाहिए। देखिए, कई बार जैसे बहुत से ट्रेडर को बाय पसंद है तो वो स्विंग और जो इन्वेस्टमेंट में ज्यादा फोकस करें। जो ट्रेडर हैं, ट्रेडर के लिए कोई डायरेक्शन नहीं होती, जहां ट्रेड मिले वही आपको ट्रेड जो है बाय या सेल करना होता है, उसी से आपको प्रॉफिट कमाना होता है। और उसी के लिए हम जो ये वीडियो बनाते हैं तो हम आपको हर रोज का एक 24 घंटे का आउटलुक बताते हैं। और जो स्विंग ट्रेड हम देते हैं, जो आपके स्टॉक ऑफ वीक या स्टॉक ऑफ द मंथ या चार्ट ऑफ द मंथ जो हम टाइटल डालते हैं, वहां पर आपके पास में थोड़ा सा आउटलुक बड़ा रहता है, चार पांच दिन का एक टारगेट बेस्ड में। और उसमें एक और बात रहती है, वहां पर हम सिर्फ आपको ज्यादातर बाय देते हैं।
और अब 10 दिन से तो वैसे भी बियरिश है, बिकॉज मार्केट का जो पास्ट एक्सपीरियंस होता है उसके अकॉर्डिंगली मार्केट इसके ऊपर जाना थोड़ा सा पॉसिबल कम लगता है। इसलिए नहीं, अगर सारा डेटा पॉइंट भी अच्छा होता तो भी एक करेक्शन आनी जरूरी है, अदरवाइज मार्केट में फ्रेश इनफ्लो नहीं आएगा, बिकॉज इतनी ऊपर जाने के बाद में बहुत सारे ट्रेडर बाय नहीं करना चाहेंगे। ट्रेडर का मतलब रिटेल ट्रेडर की नहीं, एफ ओ जो है F I I, H N I या डी आई आई, यहां पर इतनी हाई पे जाकर कोई भी बाय नहीं करना चाहता। इसीलिए हमारा आउटलुक इंट्राडे के लिए चेंज हो जाता है। तो अपने आप को, अपना माइंड को अकॉर्डिंगली आपको भी ट्यून करना है, क्योंकि ट्रेडर बनना है तो इंट्राडे आउटलुक का मतलब होता है कल क्या होगा या मार्केट ओपन होने के बाद में आज क्या होगा, उससे ज्यादा हम इंट्राडे के बारे में नहीं सोचते, उससे ज्यादा स्विंग में आपको काउंट करना पड़ेगा। अगर आप यहां देखेंगे निफ्टी का, निफ्टी ने पहले इस लेवल पे रेसिस्टेंस फेस किया था, फिर यहीं पे सपोर्ट लिया, वापस फिर से आज जो लो बनाया है वहीं पर लो बनाया है। और ये कौन सा लेवल है? ये है फिबोनाची लेवल का 23.6। और हमने आपसे कहा था कि जब तक इस लेवल के ऊपर निफ्टी रहेगा, पॉसिबल है कि वापस जाकर अपने हाई को टच कर सकता है, लेकिन अगर इसने इसको ब्रेक कर दिया तो अगला टारगेट क्या निकल के आएगा? अगला टारगेट निकल के आएगा 18,000 का। और इसके बाद में जो अगला टारगेट है हमारे पास वो 17,800 का है और फाइनल टारगेट है 17,500 का। क्योंकि जब ये फॉल करता है ना तो जनरली हम 38.2 पर बाय नहीं करते हैं, हम वेट करते हैं बड़ी मूवमेंट का। और बड़ी मूवमेंट कहां से आती है? 61.8 की। और वो लेवल कौन सा है? ये। तो मैक्सिमम प्रॉफिट आपको कब मिलेगा? जब मार्केट वापस से 61.8 पे आकर रुकेगा। तो ये पॉइंट है जहां पर मैं एज अ पर्सनल ट्रेडर सोच रहा हूं कि अगली बाई पोजीशन कहां बनाएंगे, यहां बनाएंगे। तब तक हम ट्रेडर की तरह इंट्राडे पे काम करेंगे। तो कल हमें क्या करना चाहिए? देखिए, जब भी निफ्टी इस लेवल से बाउंस करेगा तो हमें उस बाउंस का वेट करना चाहिए। जब भी एक स्टॉक गिरता है अपने सपोर्ट लेवल पे आता है, छोटा सा बाउंस आता है। क्लोजिंग कहां है हमारे पास? 18414 का क्लोजिंग है। तो हमें 18450 के बाउंस होने पर वापस जब सपोर्ट लेता है तब हमें यहां पर बाय करना है। तो ये बनेगा हमारा बाय। और अगर नीचे की तरफ देखेंगे तो आपको जो लो बना है वो बना है आ, कितने का? 387 का। तो हम 380 के या 360 तक जो भी रेंज बनेगी उसके नीचे जाने के बाद में हम सेल करेंगे। तो कल हम ना तो सेल ऑन राइज करेंगे ना बाय ऑन डिप करेंगे, आप वेट करेंगे पॉसिबल है कि आपको कोई ट्रेड ना मिले, इसके बीच में चुप करके बैठिएगा, बिकॉज अब जो डिसाइड किया जाएगा वो एक बड़ी मूवमेंट उसके बाद में होगा। तो अगर आप बाय ऑन डिप या सेल ऑन राइज करते रहेंगे तो उसमें क्या होता है, कभी-कभी फंस जाते हैं। आज मैंने देखा था बहुत सारे रिवर्स ट्रेड पे ट्रेडर्स काम कर रहे थे क्योंकि उनको लगा था मार्केट नीचे गिरेगी तो वापस जाएगी जाएगी। ऐसा कहीं रूल नहीं होता। रूल ये है कि जहां मार्केट आपको बता रही है, जो ट्रेंड है उसके अकॉर्डिंगली आपको चलना है। तो हमें इस 18450 के ऊपर जाकर बाय करना है, लेकिन पहले अटेम्प्ट में नहीं, जब वापस नीचे आके सपोर्ट ले तब। और 380 से लेकर 360 का जो रेंज है, जरूरी नहीं कि इन्हीं में से एक पॉइंट पे आके रुकेगा, कहीं भी बीच में रुक सकता है। और जब वापस जाकर उसी लेवल के आसपास हिट करे और फेल हो जाए उसको री अचीव करने में, तब वहां पर आप सेल कर सकते हैं इन निफ्टी। बात करते हैं बैंक निफ्टी के बारे में। बैंक निफ्टी में सबसे पहले देखिएगा, यहां से आप इसको ऐसे प्लॉट कीजिएगा, तो यहां से जो लाइन प्लॉट करेंगे तो ऐसे नहीं आएगा, थोड़ा सा थोड़ा सा आपको ऐसे मिलेगा। तो ये लाइन आपने प्लॉट कर दिया, ये है ट्रेंड लाइन। ट्रेंड लाइन के ऊपर लगातार निफ्टी सपोर्ट लेकर ट्रेड कर रहा है, तो हमें इसी ट्रेंड लाइन का ध्यान रखना चाहिए। इनफैक्ट हमें बैंक निफ्टी से के साथ में आपको पीएसयू बैंक का चार्ट रखना चाहिए। पीएसयू बैंक में क्या करेंगे, उसको यहाँ पे कंपैरिजन चार्ट में कर दीजिएगा, और वो वीक हो गया तो समझ जाइएगा बैंक निफ्टी भी साथ में जाएगा, बिकॉज एक्चुअल जो कल्प्रिट है, जो एक्चुअल प्रॉफिट बुकिंग आनी है वो पीएसयू बैंक में आनी है। और अगर उसकी हिस्ट्री देखेंगे तो पीएसयू बैंक्स अपनी बुक वैल्यू से बहुत ऊपर ट्रेड कर रहे हैं, जो कि उनके लिए पॉसिबल नहीं है। हाँ, बीटन डाउन सेक्टर था, लेकिन इतनी भी स्टीम नहीं है कि बहुत ऊपर जाके राइज कर जाए। तो हमें क्या करना चाहिए, आज की जो क्लोजिंग है वो है 498 की, तो 43 450 को ब्रेक होने के बाद में आप कंफर्टेबली सेल कर सकते हैं। और जैसे हमने आपको ये लाइन बताया था, ये वाला लाइन जैसे आप टेलीग्राम पे मैंने पोस्ट किया था, ये उसका रेसिस्टेंस है। तो अगर आप टेलीग्राम का पार्ट नहीं है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहां से आके आप यूज कर सकते हैं उसको। बाकी लिंक्स भी कुछ अवेलेबल हैं। प्लस अगर आपको इंट्राडे में स्पेसिफिकली एक कोर्स समझना है, सेटअप समझना है, उसके लिए आपको हमारा कोर्स परचेज कर सकते हैं, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अदरवाइज क्या कीजिएगा, फोन पे जाइएगा, प्ले स्टोर से Voodoo Trading सर्च कीजिएगा, वहां पर आपको हमारा ऐप मिल जाएगा, तो वहां से जाके आप उसको परचेज कर सकते हैं। अभी फिलहाल हमारे पास में स्पेसिफिकली इंट्राडे वाला है, ऑप्शन वाला आने वाला है विद इन नेक्स्ट वन और टू डेज। तो ये हमारे पास में पहला पॉइंट रहेगा। ऊपर की तरफ ऑफकोर्स ये ऑलरेडी अपने सपोर्ट लेवल पे ही है 43 500 पे, तो इतना क्लोज ना करके 550 कर लेते हैं, क्योंकि क्या होता है कभी-कभी ऊपर जाके नीचे नहीं आता, वहीं से राइज करना शुरू कर देता है। तो 43 550 के ऊपर हम जो इसको बैंक निफ्टी को बाय कर सकते हैं और 450 के नीचे हम सेल करेंगे। यहां पर एक छोटा सा हर्डल रहेगा आपके लिए, वो हर्डल रहेगा 350 का।
तो अगर ये लेवल ब्रेक हो जाता है तो आपको और फर्दर फॉल देखने को मिलेगा बैंक निफ्टी में। अदरवाइज क्या होता है, कभी-कभी हमारा हंड्रेड वन फिफ्टी पॉइंट्स पे आने के बाद में स्ट्रगल करके मार्केट वहीं क्लोज हो जाती है, लेकिन अगर ये गया तो फिर से 43,000 हमें देखने मिलेगा एक ही दिन के अंदर, जो कल होगा। तो गाइज ये रहेगा हमारा outlook for bank Nifty. Stock selection में हमारा पहला पिक है एसबीआई। एसबीआई के मेरे पास में 10 लॉट हैं, जिसमें से मेरे पास 3 लॉट दिसंबर एक्सपायरी के हैं और बाकी सारे जनवरी एक्सपायरी के हैं। जनवरी एक्सपायरी वाले सारे प्रॉफिट में आ चुके हैं, दिसंबर एक्सपायरी वाले ऑलमोस्ट ऑन कॉस्ट आ चुके हैं। थोड़ा सा और पुश मिला तो वो सारे प्रॉफिट आ जाएंगे, तो आप होल्ड कर सकते हैं, नहीं तो आप साइमल्टेनियसली आप जनवरी का एक लॉट एक्स्ट्रा बाय कर लीजिएगा। उससे ये फायदा होता है कि हमारे पास अगर टाइम कम भी है, अ, करंट मंथ के लिए तो आप वहां से निकल जाएंगे ऑन कॉस्ट। उसके बाद में अगला आउटलुक हमारा थोड़ा सा टाइम ज्यादा बाय कर लेंगे, उसमें हमारे पास और अच्छे स्कोप मिल जाएंगे। तो ये आप कर सकते हैं फॉर योर एडजस्टमेंट। इसको एडजस्टमेंट कहते हैं, बट ये एडजस्टमेंट एक्चुअली एवरेज है। तो दिस इज व्हाट। और यहाँ पे भी आप देखिए, ऐसे कीजिएगा, एक लाइन प्लॉट कीजिएगा, ट्रेंड लाइन, और इसका मतलब वही है कि ये लगातार इसी लाइन पे हल्का हल्का शिफ्ट करके सपोर्ट ले रहा है। जैसे ही ये ब्रेक करता है एक अच्छा सा फॉल हमें देखने मिलेगा। आज जो हमारा लो बना था वो 614 का बना था, तो आप 614 या 613 के ब्रेक होने के बाद में सेल कर सकते हैं। और वापस अगर भागता है तो 620 का भी हमारे पास हर्डल है। 620 के ऊपर जाने के बाद में आप यहां पर बाय कर सकते हैं एसबीआई के अंदर। अगला है that would be IRCTC. Government FPO लेकर आ रही है, सॉरी ओएफएस लेकर आ रही है, ऑफर ऑफ सेल। तो उसके वहां पे जो प्राइस है वो 680 का है, उसकी वजह से आप इतना गैप डाउन मिला। इनफैक्ट मेरा पचास साठ हजार का लॉस इसी में से आज है, बिकॉज मेरे पास, आ, इसके, आ, थाउजेंड ज्यादा क्वांटिटी है। तो अगर आप देखेंगे सेवन सेवन फोर्टी थर्टी से लेके इतना, तो पचास साठ रुपए का जो फॉल है वही मेरा भी लॉस है। तो ये ऐसा लग रहा है कि काफी अच्छा चलेगा, लेकिन अगर अपना लो ब्रेक कर गया तो लो हमारा कितना है 687 का, तो ये नीचे गिर के वापस से मुझे लग रहा है 650 तक जाएगा। तो 650 तो अभी इंट्राडे में नहीं मिलेगा, तो एटलीस्ट हम इसके साथ में मूव करके अपना प्रॉफिट यहाँ निकाल सकते हैं। तो इसके नीचे आप यहाँ पर सेल कर लीजिएगा, और वापस अगर जाता है तो 692 के ऊपर या 693 के ऊपर जाने के बाद में आपका यहाँ पर बाय बनेगा इन आईआरसीटीसी। अगला है मेरे पास में that would be Ambuja cement. देखिए अंबुजा सीमेंट ने पहले ये बनाया, फिर एक और बनाया और वापस से आके इस रो पे आके रुक गया। तो क्या है हमारे पास, एक तो कप विद हैंडल पैटर्न हो गया और वो अभी इसके नेक लाइन पे खड़ा हो गया, and moreover we have a very good fall here. तो यहां पर अगर आप देखेंगे 560 के नीचे आपका यहाँ पे सेल बनता है और वापस बाउंस बैक करता है, तो 565 के ऊपर जाने के बाद में आप यहाँ पर बाय कर पाएंगे, और रीजन मैंने आपको बता ही दिया है। उसके बाद है हमारे पास में, यहाँ पर मैंने जिंदल स्टील के साथ में वीडीएल भी पहले पिक किया था, तो दोनों में से कोई भी चूज करते हैं। ये मुझे थोड़ा सा अच्छा लगा, क्यों अच्छा लगा बताता हूं, देखिएगा ये रीजन है।
इस रीजन की वजह से मैंने यहाँ पे किया है और ये अपने सपोर्ट लाइन पे आ गया। स्टॉक जब अपने सपोर्ट लाइन पे आता है तो यहाँ से अगर भागता है तो बाय बनता है, जिसको बाउंस बैक कहते हैं, और फॉल करके अगर हर्डल फेस किया तो यहीं पे वो बन जाएगा सेल। तो ये भी आपको हेल्प करेगा। और जैसे मैंने कहा, इससे पहले मैंने वीडीएल को पिक किया था, वो भी अच्छा है, बट दोनों में कंपेयर किया तो ये वाला मुझे ज़्यादा अच्छा पैटर्न लगा। आप दोनों को अपने वॉच लिस्ट में रखिएगा। कभी-कभी जिसको हम बहुत अच्छा मानते हैं वो ना काम करके दूसरा काम कर जाता है, तो दोनों सेम सेक्टर के हैं तो आपको हेल्प करेगा। तो गाइस ये रहेगा हमारा आउटलुक फॉर टुमारो। और जाने से पहले वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care, bye bye.